ॐ गजाननं भूतगणादिसेवितं कपित्थजम्बूफलचारुभक्षणम् उमासुतं शोकविनाशकारकं नमामि विघ्नेश्वरपादपङ्कजं। वक्रतुण्ड महाकाय सूर्यकोटि समप्रभा निर्विघ्नं कुरु मे देव सर्वकार्येषु सर्वदा। सभी भक्तजनों को जय श्री राम, जय श्री राधे। सभी भक्तजन आशा करता हूँ कुशल पूर्वक होंगे। बहुत दिनों के बाद हम अपने YouTube channel My Dasha पे आप सबका स्वागत करते हैं और क्षमा मांगते हैं कि लगातार हम वीडियो नहीं दे पा रहे थे किसी कारण से। अब कोशिश करूँगा कि हफ्ते में एक वीडियो जो है इस चैनल पर मैं अपलोड करूं और आशा करता हूं कि आप लोगों को मेरे द्वारा बताए गए उपाय या जानकारियां अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक करें और कमेंट में जय श्री राम या राधा रमन का नाम लेते हुए हाजिरी लगाएं, जिससे कि उत्साह में वृद्धि होगी और और अच्छी अच्छी जानकारियां आप सबके लिए लेकर मैं आ पाऊँगा। तो भक्तजनों, कल से Ganesh chaturthi का त्यौहार शुरू हो रहा है। इसमें Ganesh chaturthi से लेकर के चतुर्दशी तक गणेश जी को घर में ला करके विराजमान कराया जाता है। तो सबके लिए तो संभव नहीं हो पाता कि अपने घर में गणेश जी को लाएं या विराजमान करें। तो जहाँ भी आपके आसपास गणेश जी की स्थापना हो रही है या गणेश जी को विराजमान करवाया जा रहा है, चाहे आपके मित्र के घर में हो या किसी मंदिर में हो या किसी पंडाल में हो, तो आप वहाँ पर जाकर के गणेश जी को प्रणाम करें। और जिसके जीवन में बहुत सी परेशानियाँ चल रही हैं और उसको कोई रास्ता नहीं दिख रहा है, तो उसके लिए ये जो दस दिन हैं ये सबसे शुभ दिन है उसके लिए, क्योंकि इन दस दिनों में वह व्यक्ति अपने जीवन से समस्त प्रकार की परेशानियों को दूर कर सकता है। पर शर्त एक है कि पूर्ण रूप से श्रद्धा को धारण करना पड़ेगा, भक्ति भाव को धारण करना पड़ेगा, तो गणेश जी की कृपा अवश्य होगी। और यदि आप किसी प्रकार की विशेष कामना रखते हैं, धन इत्यादि प्राप्ति की कामना रखते हैं या किसी बात विवाद में फंसे हुए हैं और उससे मुक्ति चाहते हैं, तो आप ग्यारह लड्डू, इलायचियों की माला और फूल माला और साथ में मीठा पान लेकर के गणेश जी महाराज जी को भोग लगाएं। लगातार दस दिन तक भोग लगाएं। यदि गणेश जी की पंडाल से मूर्ति उठ भी चुकी है तो जो शिव मंदिर होता है वहाँ पे शिव पार्वती जी की स्थापना होती है और गणेश जी की भी स्थापना होती है, तो आप उस जगह पर भी इस कार्य को कर सकते हैं। क्योंकि सब जो है दस दिन तक नहीं रखते, कोई दो दिन, कोई डेढ़ दिन, कोई तीन दिन या कोई पाँच दिन, जितने दिन के भी रखते हो, परंतु पूजा तो आपने दस दिन करनी है। तो आप दस दिन तक एक फूल माला, इलायचियों की माला, और ग्यारह लड्डू और साथ में मीठा पान ये लेकर के और पांच बार गणेश चालीसा का पाठ करते हुए आप अपनी हाजिरी लगाएं गणेश जी के चरणों में, जिससे कि आपके जीवन के समस्त प्रकार के विघ्नों का नाश होगा। और आशा करता हूं कि आपको ये जानकारी अच्छी लगेगी और जिनको अच्छी लगे वो एक बार करके देखें और जिनको लाभ हो, चाहे दो महीने बाद, तीन महीने बाद, जब भी लगे कि गणेश जी की कृपा हुई है तो मेरी इस वीडियो में आकर नीचे कमेंट करें। और श्री गणेशाय नमः। और हाँ, एक चीज़ और, गणेश चालीसा के पाठ साथ पाठ के साथ साथ यदि आप कर सकते हैं तो गणेश जी के द्वादश नामों का उच्चारण भी करें। गूगल से या किसी पुस्तक से आपको आसानी से मिल जाएगा। तो गणेश जी के द्वादश नामों का उच्चारण करें और साथ ही साथ आठ सफ़ेद कागज़ लेकर के आठ पन्नों के ऊपर गणेश द्वादश नामों को लिखते हुए और आठ स्थान पर आठ ब्राह्मणों को साथ में दो दो लड्डू और दुर्वा और इलायची और ये जो गणेश जी के द्वादश नामों को आप लिखेंगे, इनको ब्राह्मणों में वितरण करें और आप पाठ भी करें, आपके जीवन से समस्त विघ्नों का नाश होगा। और ज़रूरी नहीं है कि आप इन्हीं दिनों में इस कार्य को करेंगे तो लाभ होगा। जब भी आप इस कार्य को करेंगे तब गणेश जी की कृपा होगी और गणेश जी जैसे उनका नाम विघ्नहर्ता है तो आपके जीवन से गणेश जी विघ्नों का भी नाश करेंगे। तो श्रद्धा के साथ, विश्वास के साथ इस कार्य को करिए, गणेश जी की कृपा होगी और गणेश जी की दया होगी। गणेश जी आपका सदा कल्याण करें। जय श्री राम, जय श्री राधे। लाइक और लाइक करें और शेयर भी कर दें जानकारी को और कमेंट बॉक्स में हाजिरी जरूर लगाएं। जय श्री राम, जय श्री राधे।